हुआ है अब लोग अम रहूल बटनाजर वेलकॉम टुमाइज यूट्यूब चैनल आज का हमारा यह वीडियो ट्राइल बैलेंस को कंटीन्यू करेगा भी इससे पिछली वीडियो में हमने ट्राइल बैलेंस के बेसिक कंस्रेप्ट को बहुत अच्छे से सिम्जा हमने समय है ट्राइल बैलेंस क्यों बनाए जाती है support of making trial बैलेंस के क्या फिन्चेश और इवन उसकी से देखना होगा और समझना होगा अक्सरस्थस सवाल आता है अक्सर यह स्टूदेट्स मूशते हैं कि एक पूझस ट्राइल बैलन्स में क्यों कि नहीं किया जाता why such step treatment डियों करते हैं प्र경त करते हैं क्लोगिंस टॉक के साथ क्यों नहीं दिखा धी निकलेंग उपनिंग के साथ किसी तरहा का सौतेला जैटावार नए करते लेकिन हाँ closing stock को फिर भी हम बाहर दिखाते हैं trial balance में नहीं दिखाते हैं students generally closing stock trial balance के बाहर ही रहेगा लेकिन कुछ exceptional cases होते हैं बहुत rare cases exceptional cases जिसमें closing stock trial balance के अंदर appear होगा हम उन दोनों cases को समझेंगे मेरा कहना है कि generally trial balance में closing stock नहीं होगा इत मीन्स 99 परसंट नहीं होगा लेकिन वन परसंट जैसे मैंने का अस्टेशनल के सोगा उस केस में ट्राइल बैलेंस में क्लोजिंग अपियर होगा हम आज उन दोनों केसिस को अच्छे से समझेंगे सबसे पहले हम आपको अग्जांपल के तुरू समझाता हूं ओपनिंग स्टॉक आपका मालूम है ओपनिंग स्टॉक मेंस जो स्टॉक पिछले साल का हमारा क्लोजिंग स्टॉक था वो करेंट एयर में हमारा ओपनिंग स्टॉक हो गया आप लगा लिए ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक और अग्जांपल फॉस्ट अप्रिल 2020 को हमारा opening stock था 1000 रुपीज का current year में हमने कुछ purchases किये कितने के किये 10,000 रुपीज के तो total हमारे पास current year में कितना stock हो गया कितने valuation का 11,000 रुपीज का यहां opening stock से मेरा मतलब valuation है, cost है और यह भी cost है quantity नहीं है cost of opening stock and cost of purchases इसमें से 11,000 हमारे पास current year में था अब 11,000 की cost में से हमारा goods sold goods sold for example, 9,000 रुपीज अब यह 9,000 रुपीज की cost मैं बोल रहा हूँ अब मेभी आपने यह 9,000 रुपीज को sale जो किया होगा आपने 15,000 में किया होगा अभी इस concept से हमारा कोई मतलब नहीं है अभी हम सिर्फ से cost को लेके चल रहे हैं तो हमारे पास कितने valuation का closing stock बचा रह गया 2000 रुपीज का रह गया closing stock it means closing stock की value कितनी है 2000 और जो हमारा cost of goods sold यहाँ पे आप लिख सकते हो cost of goods sold क्योंकि हम सारी cost की बात कर रहे है सेल हो सकता है 9000 का सेल जो हमने goods को किया है वह 15000 में किया हो अब देखिए opening stock को हम trial balance में लेते हैं पर्चेजिस को हम trial balance में लेते हैं closing stock को भी अगर हम लेंगे तो यह duplication नहीं हो जाएगा closing stock already यहां आ चुका है न पर्चेजिस में closing stock का क्या मतलब हुआ closing stock means unsold stock जो stock हमारे पास 31st March को unsold रहे गया वही तो closing stock हुआ और यह जो unsold stock है कहां से रहा है 11000 में को जिसकी cost जो थी 11000 रुपीज थी 9000 की cost का goods हमने sale कर दिया है तो it means cost of goods sold जो है 9000 रुपीज है और हम opening stock को ले रहे हैं trial balance में परचेजिस को ले रहे हैं पूरा पूरा ले रहे हैं तो 11000 में से ही तो 2000 बचा है अगर हमने closing stock को फिर से ले लिया trial balance में तो duplicate entry हो जाएगी तो इसका double effect आ जाएगा closing stock को हम trial balance के बाहर रखते हैं इसका मतलब यह नहीं है closing stock की हम debit करेंगे और trading account को credit करेंगे कितने रुपे से करेंगे 2000 रुपीज से क्योंकि हमारा 2000 रुपीज का closing stock बचावा है इसको आप समझे trading account अगर यह है trading account तो हम यहां पे आपका closing stock आएगा और balance sheets में यह हमारी as a current assets हम दिखाएंगे इसको दोनों जगे दिखाएगा देखिए इसकी कितनी value है I hope आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्यों closing stock को हम trial balance में नहीं दिखाते हैं दुबारा से मैं आपको revise करवा दूँ हम opening stock दिखा रहे हैं opening stock की जो value है जो cost है हमारे को जो cost पढ़ी है वह 1,000 और 10,000 11,000 रुपीज है इस 11,000 cost of goods में से हमने 9,000 की cost का goods बेच दिया कितने में बेचा that is M material 2,000 की cost का goods हमारे को बचा रहे गया तो ये 2,000 की cost का goods 11,000 में से ही आया है इसलिए हम closing stock को trial balance में नहीं दिखाते हैं तो ये तो 99% cases वाला जिसको मैं बोल रहा हूं कि generally we do not show closing stock in our trial balance अब आजागे 1% जिस case में closing stock trial balance में आता है in case trial balance में आपको ये दिया हूँ है cost of goods sold cost of goods sold दिया हूँ है opening stock भी ने दिया हूँ है purchases भी नहीं दिया हूँ है it means 9,000 रुपीज का ही impact trial balance में आ रहा है 2,000 रुपीज का impact trial balance में नहीं आया इस case में हम closing stock को trial balance में appear करेंगे और इस case में ना तो हम opening stock को trial balance में दिखाएंगे और ना ही purchases को हम trial balance में दिखाएंगे किसको दिखाएंगे cost of goods sold 9,000 रुपीज and cost of closing stock 1000 रुपीज again हमने 11,000 रुपीज का concept ले लिया ना पहले वाले situation में भी हमने 11,000 रुपीज का concept लिया था दूसरी situation जो मैं कहा रहा हूँ कि जिसमें 1% cases होते हैं कि closing stock को हम दिखाते हैं trial balance में वो यह है अगर आपको trial balance में cost of goods sold दिया वा है it means 9,000 रुपीज दिये वे हैं तो हम 2,000 रुपीज भी as closing stock दिखाएंगे opening stock और purchases नहीं दिखाएंगे तो I hope आपको बहुत अच्छे से concept समझ में आ गया होगा second situation को फिर से मैं revise करवा देता हूँ closing stock कब आएगा आपकी trial balance में closing stock तब आएगा जब cost of goods sold आपको अगर दिखाया हुआ है 9,000 रुपीज means जितने का goods sold हुआ है sold value मतलब जो है उसकी जो cost है वो अगर आपको trial balance में दिखाया हुआ है तब closing stock भी आपका trial balance में आएगा इस example में हमारा 2000 and 9,000 ये दोनों आएंगे तो आपने देख लिए students कोई सौतेला व्यवार no step treatment with the closing stock सबके साथ एक सा व्यवार है accounting treatment तो अभी हम दो illustrations करेंगे आपको और अच्छे से समाझ में आएगा closing stock का concept लेके आएंगे इसमें cost of goods sold का भी concept लेके आएंगे अम मैं इसको अगर आपके पास बुक है तो बहुत अच्छा है लेकिन जिनके पास बुक नहीं है तो मैंने illustrations को इस पर बोर्ड पर लिख दिया जिससे की उन लोगों को भी समझ में आ जाए जिनके पास बुक अगर नहीं है इस illustrations में एक बुक कीपर ने अपने ledger extract को trial balance में शो किया है और इस trial balance को पैली करके दिखा दिया है इस trial balance में students बहुत सी गलतिया है हमने उन गलतियों को उन mistakes को हमने find out करना है और फिर एक redrafted trial balance बनानी है और फिर उसका debit side का total को देखना है कि वह match हो रहा है कि नहीं हो रहा तो चलिए अब हम एक एक account head को देखेंगे और देखेंगे कि पोस्टिंग trial balance में ठीक होई भी है कि नहीं होई वी तो सबसे पहले अकाउंट है furniture अकाउंट हमारे assets account को debit balance होता है तो इसको हम टिक कर देंगे कोई गलती नहीं है capital capital हमारी liability है owners की capital है liability है तो वह credit side में ही आएगा credit balance होता है तो यह entry हमारी ठीक है debtors debtors को है जिनसे हमने पैसा लेना है यह हमारी assets है तो हमारे assets debit balance होना चाहिए debit balance है तो हमारा यह entry भी ठीक है next है stock 1st April 2018 means opening stock है हमारा जो अप्रैल की पहली डेट का है जिसको हमने transfer किया है पिछले साल से तो 1,4,000 debit balance में दिखाया है ठीक है purchases और stock को हम debit balance ही होता है creditors creditors हमारी no doubt liability होती है और liability हमारी credit side में आती है credit balance आता है तो यह entries भी सही है है students यहां तक की सारी entries अब तक हमें सही मिल रहे हैं कहीं कोई mistake नहीं मिल रही है चलिए आगे दिखते हैं trade expenses expenses debit balance है मारा nominal account debit balance यह भी सही है और आगे चलिए sales revenue revenue means credit balance credit balance ठीक दिखाया हुआ है एक लेक्ट फुट्येट फुट्येट और सारी entries चीक है तो अब गल्की कहां है wages again expenses 30,000 करक्त दिखाया है debit balance इस्टॉक 31st March 2019 यह स्टॉक इस्टॉक इस्टॉक दिखा दिया है इसमें देखियो ओपनिंग इस्टॉक भी दिखाया हुए है closing stock भी दिखाया हुए इसका मतलब purchases भी बीच में दिहाँ परचेज भी दिखाई लिए तो यह स्टॉक हम आपको भी ले रहे हैं और purchases को भी ले रहे हैं तो closing stock यहां पे इसलिए closing stock की value trial balance में नहीं आएगी because we have already taken this concept ठीक है आई hope कि इसको हम बहुत अच्छे से अभी समझ चुके हैं अब ज्यादा detail में जाने की जरूरत नहीं है अब machinery देखिए assets item है और क्या किया हुआ है 50,000 हमें credit में दिखाया हुआ है इस यह गलत है यह आएगा हमारा 50,000 debit balance पर्चेस हमारा ठीक है debit balance आएगा 6,25,000 वाइफ लोन टू दा बिजनस वाइफ ने लोन दिया है उन्होंने लोन दिया है बिजनस को तू दा बिजनस मतलब बिजनस को दिया है लोन तो यह क्या होगी हमारी liability होगी ना अपनी के लिए तो देना है ना वाइप को तो वापस देना है वही तो 50,000 को इधर दिखाईए ना अब liability है लेटी है तुम credit करेंगे है ठीक है ना कि नेक्स चलते हैं डिसकाउंट अलाउड हमने डिसकाउंट दिया हमें रिसीव नहीं हुआ होता तो मेरी इंकम होती हमने डिसकाउंट आलाउड है इसमें वारा अगी चलते हैं ड्रैंक्स क्या होती है प्रोप्राइटर और उसने पैसाविट्रव किया है कैपिडल होती है हमारी क्रेडिट बैलस लियाइस क्रेडिट बैलस आता है और क्रेडिटल ठीक admitted नोग है अब देखते हैं मो ऩर गया तो यह का कर रहा है इसको भी अबैजने यह ज़ते उनकी को हम कहां दिकाएंगे डेबिट में alarm भी गलत एंट्री है अब देखते हैं मोटर वें मोटर वें तो ठीक है नो डाउट इसमें तो आइसेट्स आइटम है तो यह हमारा 60,000 यहां आ गया अब हम देखते हैं टिक टिक आइटम्स का और जो अब हमने नियूली इंट्रोड्यूस की हैं यहां पर रेड बैंस से इसका टोटल करेंगे दोनों साइड जो टिक आइटम है वो तो इसका हमाता करेक्ट है और जो हमने अभी लगाए हैं बाद में उनको भी हम टोटल करके देखेंगे और फिर देखते हैं कि हमारी ट्रैल बैलन्स मैच हो रही है कि नहीं हो लिए 20,000 3,4,000 50 और 30,80 और 130,000 1,30,000 6,25 और 45,000 और 4,49,000 और 60,000 11,88,000 11,88,000 जरूरी नहीं कि जो हम जो भी बैलन्स पहले आ रहे हो ही आएगा हमारा कंसेप्ट इसको मिलाने का है अगर इस ट्रैडिट साइट का भी बैलन्स अगर 11,88,000 है इसमाने करेक्ट पोस्टिंग करी है अब क्रेडिट साइट का भी डोटल कर लेते हैं 2,80,000 तो यह हो गया 2,80,000 प्लस में 858 प्लस में 50,000 करेक्ट 11,88,000 तो हमारी ट्रैल बैलन्स टैली हो रही है इस जो पहले पोस्टिंग हुई भी थी वो गलत थी काफी सारी एर्रस थी इसके अंदर अब यह करेक्ट एंट इस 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 इलस्टिशन में हमने जो में हमारा था समझाने का क्लोजिंग स्टॉक को बाहर निकालने का था तो निकाला आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया है क्योंकि हमने ओपनिंग स्टॉक को भी लिया है पूरे फुल अमाउंट को लिया है फुल अमाउंट को हम लेंगे तो क्लोजिंग स्ट एक इलस्टेशन समोर करते हैं एक्चुली जब तक मुझे अपने आपको तसली नहीं होती है कि आपको सब कुछ अच्छे से आ जाएगा तब तक मैं आपको करवाता रहोंगा तो मैं अभी इसको रब करता हूँ और दूसरी इलस्टेशन लेके आता हूँ तब तक आप बने रही है मेरे साथ वलकम बैक स्टुनेंट्स एक और इलस्टेशन लेके आया हूँ इस इलस्टेशन भी आपकी टीयस गरिवाल की बुक से है लेकिन ये अंसॉल्ड प्रॉब्लम है आपके पेज नमबर 13.26 टीयस गरिवाल और प्रॉब्लम नमबर 13 इस इलस्टेशन में मुझे थोड़ा सा तो मुझे लगा आपके साथ शेयर जरू करना चाहिए अगें ट्राइल बैलेंस मैच हो रही है इसमें हमने आइडेंटिफाइब करनी है क्या मिस्टेक्स हैं और हमने फिर रीड्राफ्ट करना है ट्राइल बैलेंस को हम एक एक अकाउंट हेड को देखेंगे और फिर देख एक अrit आए चाहिए कॉस्ट आप गुडोड होन लैकुर्फैट से क्या मतलब तुबारह से हम एकॉपनिग इसकोपनीग कॉपनीग स्टॉप opening stock में हम purchases add कर देते हैं cost of purchases तब क्या आता है total purchases आ जाती है total purchases ये भी cost आती है cost of total purchases ठीक है इसमें से हमने goods sales कर दिया तो goods sold कितना हुआ हमारा goods sold cost of goods sold वो ये बता रहा है जावा 1,50,000 इस से पहले का इन सब का हिसाब हो चुका है opening stock का हिसाब भी हो चुका पर changes को भी adjust हो गया इसमें से actual में जो हमने goods sold किया है उसकी cost अब देखिए cost of goods sold डेबिट किया है ठीक किया है डेबिट ही होगा इसको लिए हमने correct entry है नेक्स्ट है closing stock स्टॉक 40,000 अभी हमने डिसकस किया closing stock को हम लेंगे लेकिन closing stock credit balance होई ने सकता भाई ये तो हमारी current assets है और assets है तो हमने इसको कर दिया debit साइड में डेटर सिक्स्टी थाउजन यह भी गलत entry है डेटर हमारे अगेन एसको भी हमने कर दिया debit balance अब देखिए credit as 30,000 बिल्कुल ठीक है credit balance होता है 30,000 फिक्स जैसर्ट फिफ्टी थाउजन बिल्कुल ठीक है फिक्स जैसर्ट डेपिट बैलंस होगा opening stock अब बताइए opening stock आएगा अभी हमने बैलंस दिखा रखता है expenses का कभी credit balance नहीं होता debit balance ही होगा then sales 20,000 revenue आइटम हमारा sales बिल्कुल ठीक है capital 90,000 फिर से गलत दिखाया हुए 90,000 हमारा आएगा credit balance capital है हमारा liability है तो 90,000 हमारी credit balance आज़े अब इसका total करते हैं और फिर देखते हैं हमारी बैलेंस ट्राइल बैलेंस ट्रैली हो रही है कि नहीं हो रही है कि सबसे पहले है 150,000 फिर से काऊंगा कि जरूरी नहीं कि जो पहले 3,000 आ रहा था वही हमारा अब भी आए अब तो हमने एक आइटम हटाया भी है यहाँ तो हमारा का में मकसद है सरफ से इसको एक वाल करने का इक वाल होना चाहिए अब देखिए यहां पर क्या है यह कुछ भी नहीं है तो यह हमारी बनी है अब री ड्राफ्टेड ट्राइल बैलांस होप इस्टूनेंट्स आपको अब कॉस्ट फोल्ड क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक पचेज इन सब को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा मैंने अपने तरफ से पूरी कोशिश करी आपको समझान की विद इलस्टेशन और इवन देन अगर आपका अभी भी कुछ डाउट्स है यू प्लीज राइट और मैं कमेंट बॉक्स तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है अब हम अगले वीडियो में एक नए चैप्टर को लेके आएंगे जिसका नाम है डेप्रिसेशन बहु कर दो